नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों, आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, अप्रेंटिस की लेकर आया हूँ, और इस विभाग की अप्रेंटिस का फ़ायदा आप लोगों को ऑलरेडी पता चल गया होगा। यह विभाग आप लोगों को सरकारी नौकरी दिलाने में मदद करेगा। हाल ही में आप लोगों ने देख ही लिया होगा, Steel Authority of India Limited ने आप लोगों के लिए नौकरियाँ निकाली है और वहाँ पर वही बच्चा अप्लाई कर सकता है जिन्होंने इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट से अप्रेंटिस की हुई है। सेल के डिपार्टमेंट से अगर आपने अप्रेंटिस की है तो उस नौकरी के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, आपको यकीन नहीं होगा, वहाँ से अप्रेंटिस करने वाले बच्चों की संख्या बहुत कम है और अब आप देख लेना कंपटीशन वहाँ पर ना के बराबर रहेगा। जिन बच्चों ने पढ़ाई की है अपनी Steel Authority of India Limited से अप्रेंटिस करने के बाद उसका फॉर्म फिल किया है, वह बच्चे वहाँ पर नौकरी ज़रूर पाएंगे क्योंकि उनको जो है वो अवसर मिला है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि हर डिपार्टमेंट का अप्रेंटिस का अपना अपना फ़ायदा है। कोई बच्चा अगर ओएनजीसी से अप्रेंटिस कर रहा है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से अप्रेंटिस कर रहा है, रेलवे से कर रहा है या किसी अन्य विभाग से कर रहा है, अगर वहाँ पर नौकरी आती है तो उसको प्राथमिकता दी जाती है, जैसे सेल ने दी है। अब मैं ये नहीं बोल सकता आप लोगों से कि हर डिपार्टमेंट आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के बेस पे नौकरी निकालेगा। इन डिपार्टमेंट्स का कुछ पता नहीं है कि कब ये चमत्कार कर दें और आप लोगों के लिए वैकेंसी निकाल दें। जैसे इस साल इसी महीने आप लोगों के साथ Steel Authority of India Limited ने किया है। तो देरी ना करते हुए मैं इस अप्रेंटिस पे आ जाता हूँ। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। वैकेंसीज देख लेते हैं। अटेंडेंट ऑपरेटर केमिकल प्लांट छः वैकेंसी है, COPA की दो वैकेंसी है, डीजल मैकेनिक की छः वैकेंसी, electrician की तिरपन वैकेंसी, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक पाँच वैकेंसी, Fitter की सैंतालीस वैकेंसी, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की छः वैकेंसी, उसके बाद लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल प्लांट में तीन वैकेंसी है, मशीनिस्ट की बारह है, एमएमवी की चार है, R&AC की चार है, Turner की बारह, वेल्डर की बारह। टोटल मिला के ITI वाले बच्चों के लिए एक सौ बहत्तर वैकेंसीज निकाली है। डिप्लोमा वालों को भी इन्वॉल्व किया है, उनकी जो है कैटेगरी अलग इन्होंने बना के दी है। तो यहाँ पर ये ग्रेजुएट टेक्निकल अप्रेंटिस है, जिसमें आप लोगों का देख सकते हैं सेरेमिक टेक्नोलॉजी, केमिकल वाली, सिविल वाली, कंप्यूटर साइंस, ट्रिपल ई वाली, इलेक्ट्रिकल वाली, मैकेनिकल है, आपका मेटलर्जी है और आपका मेटलर्जिकल एंड जो आपका मटेरियल साइंस होता है वो है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन और IT. तो ये हो गई डिप्लोमा की, इनके लिए एक सौ चौंसठ पद इन्होंने निकाले हैं। उसके बाद डिग्री के लिए इन्होंने अलग से जो है सिक्सटी फोर पद रखे हुए हैं, तो आप इन्हें देख सकते हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पर एज क्राइटेरिया की, तो चौबीस साल मैक्सिमम एज है, मिनिमम अट्ठारह है। तीस नौ दो हज़ार बीस के बे, बेस जो है इन्होंने रखा है एज कैलकुलेशन का, यानी इस डेट पे आपकी एज अट्ठारह से कम नहीं होनी चाहिए और चौबीस से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं, रिजर्वेशन जो मिलता है वो आप लोगों को मिलेगा as per guidelines of government of Orissa, इसके अकॉर्डिंग ही मिलेगा। सिलेक्शन आप लोगों का मेरिट के बेस पर जो है इन्होंने रखा हुआ है, आप इसे देख सकते हैं।
Percentage of marks obtain in basic prescribe qualification, यानी इन्होंने जो ITI मांगा है ITI की ही ये लोग जो है यहाँ पर क्राइटेरिया रखेंगे परसेंटेज का, तो ये कंडीशन आप लोगों के सामने है। उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन है, इन्हें केयरफुली पढ़ना आप लोग। फॉर्म का क्राइटेरिया बहुत ईजी है, फॉर्म हार्डली पाँच मिनट में आपका फिल हो जाएगा। जिन बच्चों ने अप्रेंटिस पोर्टल पे अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया वह बच्चे अपना अपना रजिस्ट्रेशन कर लें, क्योंकि उसके बिना आप लोगों का काम नहीं चल पाएगा। तीस नौ दो हज़ार बाईस इस फॉर्म की लास्ट डेट है। मैं फॉर्म की वीडियो लेकर आप लोगों के लिए आ जाऊंगा, चिंता मत कीजिए। अभी फॉर्म इसका पोर्टल पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, आप लोग थोड़ा सा वेट करना, मैं रिसर्च करके आपके लिए फॉर्म की वीडियो लेकर आता हूँ। इस नोटिस का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं DRDO की जो वैकेंसी आ रखी है ITI वाले बच्चों के लिए, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये ग्रेजुएट टेक्नीशियन अप्रेंटिस है, इसके लिए आपको M H E, M H R D वाले पोर्टल पे जाना पड़ेगा। जो भी आगे का कम्युनिकेशन है वो डिपार्टमेंट आपको एस एम एस या ईमेल के माध्यम से इन्फॉर्म करेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने आप लोगों को बताई है। How to apply में साफ-साफ बोल रखा है कि आप लोगों को अप्रेंटिस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद अप्रेंटिस पोर्टल पे ही जाके आप लोगों को अप्लाई वाले ऑप्शन में इस्टेब्लिशमेंट नेम में सेल राउरकेला स्टील प्लांट डालना है और यहाँ से आप लोगों को अप्लाई करना है। मैं रिसर्च कर रहा हूँ, अगर रिसर्च मेरा टाइमली हो गया तो रात आठ बजे आप लोगों को फॉर्म की वीडियो मैं प्रोवाइड कर दूंगा सेल की अप्रेंटिस की। बिना पैसों के आप लोग फॉर्म फिल कर पाएंगे, कोई पैसा इसमें नहीं लगना, फ्री ऑफ कॉस्ट आपका फॉर्म है। तो यहाँ पर ये चीज़ें देख लें, ये डॉक्यूमेंट आप लोगों के रिक्वायर्ड है और उसके बाद जो है ये डॉक्यूमेंट आप लोगों को तब ले जाने पड़ेंगे जब आप लोग यहाँ पर डीवी के लिए जाएंगे। तो अभी जो है अप्रेंटिस पोर्टल पे जो जो रिक्वायर्ड होते हैं वो करके आप लोग फॉर्म को फिल कर लें। ये इनका हेल्पलाइन नंबर है, मेरे ख्याल से नंबर नहीं लगेगा, लेकिन आप लोग जो है बिना नंबर के ही मुझसे इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। मैंने आपको जानकारी दे सक दे दिया है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि लास्ट जो Steel Authority of India Limited में वैकेंसी आई है उसमें सिर्फ उन्हीं बच्चों को मौका दिया है जिन्होंने अप्रेंटिस की है। तो आप ध्यान रखें, ये जो अप्रेंटिस होती है इनका कुछ पता नहीं है कि ये विभाग जैसे DRDO, O N G C, I O C L, ISRO या ऑर्डिनेंस फैक्ट्री या रेलवे, ये कब आप लोगों के लिए अप्रेंटिस बेस पे नौकरियां निकाल दे। तो इन चीज़ों का ध्यान रखा करो। सेल मैंने आप लोगों को पहले भी बोला था कोई बेकार डिपार्टमेंट नहीं है, ये डिपार्टमेंट आपको कभी ना कभी तो फ़ायदा देगा ही, लेकिन उस फ़ायदे के चक्कर में बहुत बच्चों की एज भी निकल गई। जो सेल है इनको पहले भी थोड़ा सोचना चाहिए था कि बच्चों को जो है ये पहले वैकेंसी दे दे। अब की बार भी इन्होंने जो वैकेंसी निकाली है एक सौ साठ डेढ़ सौ के आसपास निकाली है, बहुत ज़्यादा वैकेंसीज नहीं है जो नौकरी वाली है, लेकिन उसमें कंपटीशन बहुत कम रहेगा। तो आप प्लीज़ उसका फॉर्म भी फिल कर लेना अगर आपने पहले से अप्रेंटिस की है सेल से तो। बाकी अभी मैं लाता हूँ, इसकी जानकारी प्राप्त करता हूँ, फॉर्म किस तरीके से फिल होगा आप चिंता मत करो। मैंने इस्टेब्लिशमेंट आपको बता दिया है Steel Authority of India Limited का राउरकेला वाला जो पार्ट है यही इस्टेब्लिशमेंट में आपको डालना पड़ेगा। इस्टेब्लिशमेंट नेम इन्होंने साफ साफ यहाँ पे दे दिया है। बाकी इससे रिलेटेड आप लोगों को क्या कन्फ्यूज़न है मुझे बताना। एक चीज़ और, इसमें S C V T N C V T का क्राइटेरिया नहीं दे रखा कि एस सी वी टी से अप्लाई कर सकते हैं एन सी वी टी से, तो एन सी वी टी वाले तो हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं। एस सी वी टी वालों का जब फॉर्म की वीडियो लेकर आऊँगा तब आपको बता दूंगा। वैसे आप लोग फिल कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है इसमें। एस सी वी टी से भी आप लोग फिल कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ऐसा नहीं मेंशन किया हुआ कि एन सी वी टी वालों को ही मौका दिया है। बाकी इसका नोटिस का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फॉर्म की वीडियो का मैं रिसर्च कर रहा हूँ, फॉर्म की वीडियो भी जल्द से जल्द आपको प्रोवाइड करूँगा। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच। डिस्क्रिप्शन में जो DRDO की वीडियो है वो देख लेना, उसकी नौकरी तीन सितंबर से आपको देखने को मिल जाएगी। धन्यवाद।